Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने फ़ोन के photo video को अपने memory card यानी कि एसडी कार्ड में डालना चाहो तो किस तरीके से photo video को एसडी memory card में डाल सकते हो। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फाइल मैनेजर ऐप को ओपन कर लेना है। अब फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, अगर आप अपने फ़ोटो को अपने एसडी कार्ड में डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक इमेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, जितने भी इमेज होंगे आपके वो सारे के सारे आपके यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, मान लीजिए मैं कैमरे पर क्लिक करके यहाँ से इन तीनों फोटो को मैं अपने एसडी कार्ड में डालना चाहता हूँ, तो इस तरीके से मैं इस तरीके से क्लिक कर लूँगा, तीनों को इस तरीके से क्लिक कर लूँगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा थ्री डॉट का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मूव टू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी मूव टू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब मूव टू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, एक इंटरनल स्टोरेज का और एक एसडी कार्ड का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं अपने फोटो को एसडी कार्ड में डालने वाला हूँ, तो एसडी कार्ड के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर लूंगा। एसडी कार्ड के ऑप्शन पर डालने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऐड ए न्यू फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको एक नया फोल्डर बना लेना है। जैसा कि मान लीजिए मैं यहाँ पर फोटो का एक बना लेता हूँ, इस तरीके से इस तरीके से मैं फोल्डर बना लिया। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मूव टू फोल्डर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मूव टू फोल्डर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके फ़ोन से फोटो आपके एसडी कार्ड memory card में जाना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, movie three files to photos यहाँ पर मेरे इस फोल्डर में जा चुका है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप अपने फोटो को अपने एसडी कार्ड memory card में डाल सकते हो। अब मान लीजिए फ्रेंड्स, आप अपने वीडियो को memory card में डालना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा बैक होकर आना है। उसके बाद यहाँ पर वीडियोस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी वीडियोस के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब वीडियोस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपके स्मार्टफोन में जितने भी वीडियोस होंगी वो सारी की सारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ से जिस भी वीडियोस को आपको अपने memory card में डालना है फ्रेंड्स, उसे आपको इस तरीके से क्लिक कर लेना है, इस तरीके से इस तरीके से आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मूव टू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसी मूव टू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एसडी कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। एसडी कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ऐड न्यू फोल्डर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना न्यू फोल्डर बना लेना है। इस तरीके से फोल्डर बना लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मूव टू फोल्डर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपकी वीडियोस आपके S D card memory card में जाना स्टार्ट हो जाएंगी, यानी कि ट्रांसफर होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने memory card में फोटो वीडियोस को डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।